देखो जरा हाइपरबोला के बारे में हम लोग कुछ और बातें सीखें। देखो एक पॉइंट होता है एसिम्प्टोट, है ना। देखो क्या होता है एसिम्प्टोट के बारे में तुमको मैंने पहले भी थोड़ा बहुत बताया होगा, है ना। हालांकि एसिम्प्टोट अपने सिलेबस में ज़्यादा है नहीं, आईआईटी के सिलेबस में एसिम्प्टोट जैसी चीज़ ज़्यादा है नहीं, फिर भी इसको थोड़ा बहुत मैंने आपको पहले भी समझाया होगा, है ना। देखो रफली स्पीकिंग, हालांकि ये डेफिनेशन गलत है जो मैं बोल रहा हूँ, फिर भी रफली ऐसा बोल सकते हैं क्या कि ऐसी लाइन जो किसी कर्व को इनफाइनाइट पे टच करे उसे हम एसिम्प्टोट कहते हैं। हालांकि ये डेफिनेशन गलत है, फिर भी ऐसा रफली बोल सकते हैं। देखो क्या होता है, जैसे मान लीजिए, है ना, हमारे पास देखो ये हाइपरबोला है, x square by a square minus y square by b square equal to one. देखो जैसे हम ये हाइपरबोला यहाँ पर ड्रॉ कर रहे हैं ऐसे करके, देखो ये, ये हमारा हाइपरबोला है, है ना। देखो ये पॉइंट है ए और देखो ये है ए डैश, देखो ये इसका सेंटर है, है ना, जीरो कॉमा जीरो। देखो क्या होता है, ये एसिम्प्टोट्स तो होता है, देखो यहां पर ध्यान दो, देखो ये, देखो ये कुछ इस प्रकार की लाइन होती है। देखो ये ग्राफ ऐसे करके जाता है, देखो ये, ये ग्राफ देखो कुछ ऐसे करके जाता है, देखो ये, देखो ये, है ना, देखो ये, ये दो लाइंस होती हैं जो इसको इनफाइनाइट पर टच करती हैं, ध्यान दो ऐसे, देखो एक लाइन ये और देखो एक लाइन ये, ऐसे करके देखो ये, है ना। देखो ये दो ऐसी लाइंस होती हैं जो इस कोनिक को इनफाइनाइट पे टच, तो ग्राफ थोड़ी गलत बन गए, ये ब्रांच ज़्यादा बड़ी बन गई, ये ब्रांच थोड़ी छोटी बन गई, है ना, खैर समझ लो कोई बात नहीं। देखो ये दो लाइंस हाइपरबोला की एसिम्प्टोट्स होती हैं, है ना। देखो अब जैसे क्या हो रहा है, जैसे जैसे आप इनफाइनाइट पर जा रहे हो ग्राफ और लाइन के बीच की डिस्टेंस कम होती जा रही है, है ना। देखो इधर भी जैसे जैसे आप इनफाइनाइट पर जा रहे हो ग्राफ और लाइन के बीच की देखो डिस्टेंस कम होती जा रही है, है ना। तो इन दो लाइंस को हाइपरबोला के एसिम्प्टोट कहा जाता है। देखो ध्यान दो, जैसे एक हाइपरबोला है ना, हम लोग ऐसे करके बनाते हैं, देखो ये वाला हाइपरबोला ऐसे करके, है ना, ये ए और ए डैश से पास होता है, है ना। और देखो जो दूसरा वाला हाइपरबोला होता है वो देखो ऐसे करके जाता है, ये ऐसे और ऐसे, देखो ये, ये हाइपरबोला देखो बी और बी डैश से पास होता है, है ना, दो हाइपरबोला होते हैं, है ना। ये मान लो पहला वाला हाइपरबोला जिसका इक्वेशन ये होता है minus y square by b square equal to one, और देखो ये दूसरा वाला hyperbola minus x square by a square y square by b square equal to one. देखो दो हाइपरबोला ये होते हैं, है ना। इन दोनों को एक दूसरे के कंजुगेट हाइपरबोला भी कहते हैं ना। ये दोनों के दोनों एक दूसरे के कंजुगेट हाइपरबोला होते हैं, ध्यान दीजिए, है ना। इन दोनों को हम एक दूसरे का कंजुगेट हाइपरबोला भी कहते हैं, ध्यान दो, एक दूसरे का कंजुगेट। देखो ध्यान दो, ये ए और ए डैश, ये बी और बी डैश है ना, ये दो हाइपरबोला ऐसे करके हमने एक साथ ड्रॉ की। देखो ध्यान दो, ये जो एसिम्प्टोट्स होते हैं देखो ये, ये दोनों के ही होते हैं, मतलब दोनों ही हाइपरबोला के एसिम्प्टोट सेम होते हैं, ध्यान दो, है ना। जो इसके एसिम्प्टोट्स हैं वही इस हाइपरबोला के भी एसिम्प्टोट्स है ना। दोनों ही हाइपरबोला के जो एसिम्प्टोट्स होते हैं वो सेम होते हैं, ध्यान दो। अच्छा अब देखो, है ना, ये जो एसिम्प्टोट्स हैं देखो ये, ये दोनों के दोनों ओरिजिन से पास कर रहे हैं, है ना। देखो जैसे आपको बताया था मैंने, y बराबर एम एक्स प्लस सी, है ना, ये लाइन, ये लाइन देखो कैसी लाइन होती है, ये ऐसे करके जाती है, इसका y एक्सिस पर इंटरसेप्ट c होता है और ये एंगल थीटा होता है, तो m बराबर हो जाता है टेन थीटा। देखो अब जैसे अगर ये लाइन ओरिजिन से पास कर जाए, है ना, देखो अगर ये लाइन ओरिजिन से पास कर जाए तो देखो क्या होता है, ये लाइन ऐसे करके बन जाएगी, इसका एंगल क्या हो जाएगा थीटा, और m बराबर क्या हो जाएगा टेन थीटा। तो देखो इस लाइन का इक्वेशन हो जाता है y equal to m x, है ना। अगर कोई लाइन ओरिजिन से पास कर जाए तो उसका equation y equal to m x हो जाता है, क्योंकि देखो यहां पर c जीरो हो जाता है, ध्यान दो, है ना। देखो जो c है, c क्या है बोलो y इंटरसेप्ट, c क्या है बोलो y इंटरसेप्ट। तो अगर ये लाइन ओरिजिन से पास कर जाएगी तो देखो c की वैल्यू जीरो हो जाएगी और लाइन का इक्वेशन क्या बन जाएगा y equal to m x. देखो ध्यान दो, जैसे ये दो एसिम्प्टोट्स हैं, देखो ये दोनों ही ओरिजिन से पास कर रहे हैं, है ना। और देखो इन दोनों का जो इक्वेशन है वो देखो ये होगा, ये हो जाएगा y बराबर plus minus b by a into x. देखो ये हमारे दोनों के दोनों एसिम्प्टोट्स के इक्वेशन हो जाएंगे, ध्यान दो, है ना। दो एसिम्प्टोट्स हैं, दोनों के देखो ये इक्वेशन हो जाएंगे, है ना।
एक y बराबर प्लस लेंगे तो इसका इक्वेशन मिलेगा, y बराबर माइनस लेंगे तो इसका, है ना। ये दो एसिम्प्टोट देखो, दोनों ही एसिम्प्टोट्स ओरिजिन से पास हो रहे हैं और देखो ये दोनों के इक्वेशन मैंने एक साथ लिख दिए। इसका इक्वेशन अगर चाहिए होगा तो प्लस साइन ले लेंगे, है ना। इसका इक्वेशन देखो हो जाएगा y बराबर b by a into x, है ना। और देखो इसका इक्वेशन क्या हो जाएगा, y बराबर minus b by a into x. देखो दो एसिम्प्टोट्स हैं और देखो दोनों के इक्वेशन यहाँ पर आ जाएंगे, y equal to b by a into x और y equal to minus b by a into x। देखो ऐसा यहाँ पर होगा, ठीक है। देखो ध्यान दो, अब एसिम्प्टोट्स को याद रखने का देखो तरीका क्या है। हालांकि ये कोई मेथड नहीं है निकालने का। देखो अभी हम एसिम्प्टोट्स के बारे में और भी बातें सीखेंगे, एसिम्प्टोट्स कैसे निकालते हैं, है ना, क्या-क्या तरीके होते हैं उसके निकाल। हालांकि ये एसिम्प्टोट्स वाला पोर्शन आईआईटी के सिलेबस में नहीं है। हालांकि देखो हाइपरबोला में जो एसिम्प्टोट्स है इस पे तो आईआईटी फिर भी कुछ बातें कई बार पूछ चुका है, है ना। हाइपरबोला से रिलेटेड जो एसिम्प्टोट्स होते हैं उससे आईआईटी फिर भी कुछ बातें पूछ चुका है, लेकिन हाइपरबोला के अलावा अगर एसिम्प्टोट कहीं पर आ रहा है तो उसकी बात आईआईटी ने आज तक कभी नहीं की, ध्यान दो, है ना। हाइपरबोला के देखो जो दो एसिम्प्टोट्स हैं एक्चुअली वो हाइपरबोला जुड़े हुए हैं, तो इनके बारे में तो फिर भी आईआईटी कई बार बात करता है, है ना। लेकिन हाइपरबोला के अलावा जब एसिम्प्टोट्स की बात करते हैं तो वो आईआईटी कभी उनमें ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं लेता। फिर भी एसिम्प्टोट के बारे में मैं तुमको और बातें सिखाऊंगा, है ना, कि एसिम्प्टोट कैसे निकाला जाता है। हालांकि वो आईआईटी कभी नहीं पूछेगा एसिम्प्टोट कैसे निकलता है, क्यों आता है, उसकी डेफिनेशन क्या होती है, ये बात आईआईटी कभी नहीं पूछेगा। बस हम इतना याद रखें, ठीक है, कि इस हाइपरबोला के ये दो एसिम्प्टोट्स ये होते हैं। देखो अब जैसे इनको याद रखने का तरीका देखो क्या है। जैसे मान लो ये वन है, वन की जगह पर जीरो कर दें, है ना। देखो ये वन है ना, वन की प्लेस पर जीरो कर दें, वन की प्लेस पर जीरो कर दिया तो देखो क्या हुआ, y square by b square बराबर x square by a square. देखो y बराबर क्या हो जाएगा, plus minus b by a into x. तो ये कोई निकालने का प्रोसेस नहीं है, ऐसा नहीं है कि हम कहीं पर भी वन की जगह जीरो रख देंगे तो एसिम्प्टोट मिल जाएंगे। बस ये याद रखने का एक तरीका है। जैसे अगर आप एसिम्प्टोट्स की इक्वेशन भूल जाएं तो आप ऐसे समझें कि इस वन को अगर हम जीरो कर देंगे तो हमको दोनों एसिम्प्टोट्स एक साथ मिल जाएंगे। मतलब ये कोई प्रोसेस नहीं है, ये नहीं है कि हर जगह ये प्रोसेस लग जाएगा, है ना। बस ये एसिम्प्टोट्स को याद रखने का एक तरीका है, ये अगर हम दिमाग में रखेंगे तो एसिम्प्टोट भूलेंगे नहीं, है ना। तो ध्यान देना, दोनों ही हाइपरबोला के एसिम्प्टोट सेम होते हैं, है ना। चाहे ये वाला हाइपरबोला हो चाहे ये वाला हाइपरबोला हो, इनके एसिम्प्टोट सेम होते हैं। ये बात हमको याद रखनी है। बताया मैंने एसिम्प्टोट के बारे में, मैं तुमको और बातें आगे सिखाऊंगा कि वैसे इन जनरल भी हम एसिम्प्टोट निकाल सकते हैं, है ना। एसिम्प्टोट का कॉन्सेप्ट एक जनरल होता है, इसको हम आगे सीखेंगे। हालांकि फिर बता दूं ये आईआईटी कभी नहीं पूछेगा। हाँ, हाइपरबोला का एसिम्प्टोट तो आईआईटी पूछेगा, लेकिन इसके अलावा आईआईटी एसिम्प्टोट के बारे में ज़्यादा बात नहीं करता, क्योंकि अकॉर्डिंग टू आईआईटी सिलेबस एसिम्प्टोट उसके सिलेबस में है ही नहीं।
अच्छा, अब देखो ध्यान दो जरा सा बच्चों, जैसे क्या होता है, इसको लिखो जरा ध्यान से।